nitish kumar जी के ऊपर जो दबाव है वो तय नहीं कर पा रहे हैं कि हमको आईएनडीआईए गठबंधन के साथ रहना है या उससे बाहर निकल जाना। कि nitish kumar जी एक्चुअली में ठगा हुआ महसूस। nitish kumar जी ओबीसी का बड़ा चेहरा है, वो आईएनडीआईए गठबंधन में जा करके और तेजस्वी को आगे बढ़ा करके उन्होंने पूरी राजनीति जो ओबीसी का है उसको खत्म करने का काम। कुमार जी एक नैतिक दबाव में है, तो nitish kumar जी सेकेंड लाइन का पॉलिटिक्स नहीं करना चाहते कि संयोजक आज तक प्रधानमंत्री के पद तक नहीं पहुंचा है। कि जो परिस्थिति बनी हुई है उसमें nitish kumar जी अब ना घर के रहेंगे ना घाट के रहेंगे। आईएनडीआईए गठबंधन का भविष्य आज और तेजी से समापन की तरफ बढ़ गया। बिहार के अंदर भी बीजेपी ने जो पॉलिटिक्स किया है वो ओबीसी के इर्द गिर्द ही है। nitish kumar जी एक राज्य के नेता नहीं है, उनका प्रभाव बिहार से लेकर के दूसरे कई राज्यों में हो सकता है। संयोजक क्या होता है, हमें प्रधानमंत्री पद के लिए उम्मीदवार बना। nitish kumar जी अपनी गलती का एहसास करेंगे, उसके बाद ना आने और नहीं आने की बात होगी।
मकर संक्रांति के अवसर पर 10 सर्कुलर राबड़ी आवास में एक लंबे वक्त बाद लालू प्रसाद यादव ने दही चूड़ा का भोज दिया और उस भोज में शामिल होने के लिए बिहार के मुख्यमंत्री nitish kumar भी पहुंचे, क्योंकि लोगों को लग रहा था और राजनीतिक गलियारों में ऐसी चर्चा थी कि nitish kumar नाराज चल रहे हैं, nitish kumar उस भोज में नहीं जाएंगे। लेकिन nitish kumar को लेकर जो तमाम सवाल खड़े हो रहे थे, तमाम सवालों के बावजूद भी nitish kumar पैदल पहुंचे, जिस अंदाज में वो पिछली बार पहुंचे थे। मेरे साथ बातचीत करने के लिए upendra kushwaha पार्टी प्रवक्ता राहुल कुमार जी हैं। आप लोगों को लग रहा था कि भाई nitish kumar नहीं जाएंगे, बहुत अंदरूनी विवाद है, लड़ाई है, लेकिन nitish kumar गए, काफ़ी कंफर्टेबल फील कर रहे थे वहाँ पे।
देखिए, निश्चित तौर पर ये जो कार्यक्रम होते हैं मकर संक्रांति के अवसर पर, इसके राजनीतिक मायने और मकसद होते हैं। पिछले चार साल से राबड़ी आवास पर इस तरह के कार्यक्रमों का आयोजन नहीं हो रहा था, तो ऐसी परिस्थिति में जब महागठबंधन के अंदर या कहिए कि आईएनडीआईए गठबंधन के अंदर एक परिस्थिति ऐसी बनी हुई है कि एक अविश्वास की स्थिति बनी हुई है, तो शायद उसको पाटने के लिए लालू परिवार की तरफ से एक प्रयास किया गया और nitish kumar जी निश्चित तौर पर गए। लेकिन उस जाने के जो उनका जो बॉडी लैंग्वेज है और जो संदेश है वो बहुत क्लियर है कि आईएनडीआईए गठबंधन का भविष्य आज और तेजी से समापन की तरफ बढ़ गया है। मैं आपको याद दिलाऊं कि 2015 में महागठबंधन जब बना था तब लालू जी ने दही का टीका लगाया था nitish kumar जी को, और निश्चित तौर पर जो एक बॉन्डिंग उस वक्त दिखाई पड़ी थी और nitish kumar जी काफ़ी देर तक राबड़ी आवास में उस वक्त रुके थे और कहीं ना कहीं उसका फायदा भी महागठबंधन को कार्यकर्ताओं में जो संदेश गया उसका फायदा मिला। लेकिन अगर आज की तस्वीर आप देखें, महज 10 मिनट के अंदर माननीय मुख्यमंत्री जी चले आए।
यह भी खबर आ रही है कि इस बीच दही का टीका तो नहीं ही लगाया गया, भले तेजस्वी जी उनको बाहर आकर के रिसीव किए हों, लेकिन परिवार के किसी भी दूसरे सदस्य से किसी खास तरीके से या एक सौहार्दपूर्ण माहौल में मिलने की कोई बात सामने नहीं आ रही है। सिर्फ उन्होंने एक पॉलिटिकल गेस्चर निभाया है और जो संदेश इस कार्यक्रम के माध्यम से लालू जी देना चाहते थे कि nitish kumar जी उनके साथ सहज हैं, मुझे लगता है कि nitish kumar जी एक नैतिक दबाव में हैं और जो उनकी जनता है, खास करके जो nitish kumar जी के जो संघर्ष के जो साथ जिन समाज के लोगों ने उनको मदद किया है, वो पिछले सवा साल के जो अनुभव हैं उन जनता की, उसका दबाव निश्चित तौर पर nitish kumar जी पर है और वो आज कहीं न कहीं उनके व्यवहार में भी ये दिखा। तो जो प्रयास इस कार्यक्रम के माध्यम से लालू जी करना चाह रहे थे, तेजस्वी जी को आगे बढ़ा करके कि भाई nitish kumar जी की जनता के बीच में भी एक मैसेज जाएगा, मुझे लगता है कि ये पूरा आयोजन शायद फ्लॉप हो गया है।
आपको लगता है कि nitish kumar अभी भी नाराज है, लालू यादव से नाराजगी खासतौर पे है?
नहीं, आप पत्रकार साथियों से भी आप बात करिए, पिछली बार की बैठक, पिछली बार की जो इनकी जो यात्रा थी, अपने आवास से निकल करके राबड़ी आवास तक जाना, वहाँ दही का टीका लगाना और कार्यकर्ताओं से काफ़ी देर तक मिलना, उसका एक पॉजिटिव मैसेज गया था। इस बार किसी भी कार्यकर्ता से nitish kumar जी की मुलाकात नहीं हुई है। शायद यही कारण है कि nitish kumar जी के ऊपर जो दबाव है वो तय नहीं कर पा रहे हैं कि हमको INDIA गठबंधन के साथ रहना है या उससे बाहर निकल जाना है। और मीडिया के साथ भी उन्होंने कोई बातचीत नहीं की है। अगर सौहार्दपूर्ण माहौल में सकारात्मक स्थिति की कोई बात होती तो निश्चित तौर पर मीडिया में भी बातचीत होती। लेकिन मैं इससे ज़्यादा एक बात मैं कहना चाहता हूं कि nitish kumar जी एक्चुअली में ठगा हुआ महसूस कर रहे हैं। जिस दबाव में परसों बीते दिनों जब शनिवार को बैठक हुई, इनकी वर्चुअल मीटिंग हुई, उस बैठक में भी कोई उत्साह नहीं था nitish kumar जी को संयोजक बनाने को लेकर के। सिर्फ 26 दल की बातचीत है INDIA में शामिल होने को लेकर। बैठक में कितने दल शामिल हुए? सिर्फ 9। और 9 दलों में भी बहुत देर के बाद एक प्रस्ताव आया और nitish kumar जी को यह महसूस हुआ कि भाई कोई उत्साह नहीं है, ये जबरन कोई पद मांगना, इसका मतलब है कि हमको एक सेफ गेम खेलना चाहिए और अपने को बचा करके रखना चाहिए। अगर पलटने की स्थिति बने तो एक नैतिक तौर पर हम कम से कम इससे मुक्त रहें। और nitish kumar जी को ये ठगा गया। सिर्फ nitish kumar जी को नहीं ठगा गया, बल्कि आप आज़ादी के बाद देखेंगे तो एक खास पॉलिटिक्स कांग्रेस करती रही है, दलित, मुसलमान और अपर कास्ट का। ओबीसी उससे पूरी तरह से गायब था। राहुल गांधी जी एक तरफ तो कहते हैं कि हम ओबीसी पॉलिटिक्स करेंगे, लेकिन जब पूरे देश में ओबीसी पॉलिटिक्स का चेहरा जब सामने लाने की बात आती है तो उनको फिर वही टीका चंदन वाला चाहिए।
nitish kumar जी ओबीसी की का बड़ा चेहरा है, nitish kumar जी को होना चाहिए था। हमारे नेता माननीय upendra kushwaha जी ने सबसे पहले कहा था कि अगर इस देश के अंदर कोई व्यक्ति कैपेबल तौर पर अगर प्रधानमंत्री पद के लायक है, हम लोग जदयू में थे उस समय, तो हमारे नेता ने ही सबसे पहले नाम बढ़ाया और हमको उम्मीद थी, हमारे नेता को भी उम्मीद थी कि बिहार से एक चेहरा आगे बढ़ेगा। लेकिन लालू परिवार और राहुल गांधी के परिवार ने और पूरे महागठबंधन ने, खास करके मैं दो राज्य का भी नाम और जोड़ूंगा, केजरीवाल जी और ममता बनर्जी जी ने। क्यों? क्योंकि बंगाल के अंदर और दिल्ली के अंदर भी ओबीसी पॉलिटिक्स का संकट है। आज भी जातिगत सर्वे की बात करिए, जाति गणना की बात करिए, तो सबसे ज्यादा विरोध अगर किसी का होगा तो ममता बनर्जी और अरविंद केजरीवाल जी का है।
कहा भी कि भाई यहाँ संभव
मैं वही बात मैं कह रहा हूं, क्यों नहीं संभव है? क्योंकि आप अभी तक ओबीसी को अधिकार देने के लिए तैयार नहीं है। आईएनडीआईए गठबंधन का जो पूरा पॉलिटिक्स है ना, वो हर चेहरे के साथ वो बदलता चला जाता है, एक रूपता नहीं है। उसके उलट एनडीए में बहुत स्पष्ट है कि ओबीसी का चेहरा होना चाहिए, आदरणीय नरेंद्र मोदी हैं, कैबिनेट के अंदर ओबीसी को बड़ी प्राथमिकता मिलनी चाहिए, वहां लोग हैं। मुख्यमंत्री के तौर पर कई चेहरे को लाया गया ओबीसी के तौर पर। आप देखिए मध्य प्रदेश में आप देखिए वहां लाया गया एक ओबीसी चेहरा को, छत्तीसगढ़ में एक अलग चेहरा को लाया गया, वहां नए लोगों को लाया गया। अब कई राज्यों में आप देखेंगे या बिहार के अंदर भी बीजेपी ने जो पॉलिटिक्स किया है वो ओबीसी के इर्द गिर्द ही है। बेशक आईएनडीआईए गठबंधन के कुछ लोग आरोप लगाते हैं कि हम ओबीसी के खिलाफ हैं, लेकिन जो करनी है आईएनडीआईए गठबंधन का और nitish kumar जी के साथ जो सुलूक हुआ है, आप सिर्फ nitish kumar जी एक राज्य के नेता नहीं है, वो बिहार, उनका प्रभाव बिहार से लेकर के दूसरे कई राज्यों में हो सकता है, लेकिन जो सकारात्मक इस्तेमाल आदरणीय upendra kushwaha जी ने सोचा था nitish kumar जी के लिए, वो आईएनडीआईए गठबंधन में जा करके और तेजस्वी को आगे बढ़ा करके उन्होंने पूरी राजनीति जो ओबीसी का है उसको खत्म करने का काम किया।
एक सवाल आप लोग लगातार कह रहे थे कि nitish kumar को इग्नोर किया जा रहा है, लेकिन nitish kumar को संयोजक बनाने का ऑफर मिला, nitish kumar ने ठुकरा दिया। तो अब इस बात को मान रहे हैं आप लोग कि ऑफर तो कई है, लेकिन nitish kumar स्वीकार करना नहीं चाहते हैं।
देखिए ऑफर किस तरह से है, आप देखिए दो बातें आपको बहुत स्पष्ट तौर पर मैं कहूं। इनके मुख्य प्रवक्ता नीरज कुमार का बयान याद रखिए। संयोजक क्या होता है? हमें प्रधानमंत्री पद के लिए उम्मीदवार बनाइए, आपको याद होगा जदयू का ये ऑफिशियल स्टेटमेंट है। दूसरी बात कि संयोजक के साथ साथ कांग्रेस ने nitish kumar जी को अगर सम्मानित करना था तो इन्होंने नाम क्या बढ़ाया, ममता बनर्जी के माध्यम से चेयरपर्सन। मतलब एक ही जगह पे एक ही गठबंधन को लीड करने के लिए दो नेता होंगे, एक चेयरपर्सन होंगे, एक कन्वेनर होंगे। तो फिर जब चेयरपर्सन होंगे तो कन्वेनर का क्या रोल है? तो nitish kumar जी सेकंड लाइन का पॉलिटिक्स नहीं करना चाहते हैं और वो सम्मान भी रखते थे फर्स्ट लाइन के पॉलिटिक्स करने के लिए।
देश भर में जो अविश्वास कांग्रेस को लेकर के है, वही अविश्वास आईएनडीआईए गठबंधन को लेकर के भी है। और फिर nitish kumar जी की जो पॉलिटिक्स भी रही है पिछले कई सालों में, वो भी एक संदिग्ध राजनीति की तरफ ले जाता है। और यही कारण है कि nitish kumar जी संयोजक से तो बिल्कुल तैयार नहीं होते। एक बात और मैं कहूँगा कि इस देश का इतिहास है, आप जॉर्ज फर्नांडिस साहब का ले लीजिए, शरद जी का ले लीजिए, चाहे सोनिया जी का ले लीजिए, या हरकिशन सिंह सुरजीत हुआ करते थे नेशनल फ्रंट में, रामू बामू जब हुआ करती थी, छियानवे की बात है, या उसके पहले बीपी सिंह की सरकार के समय में, इन सब की भूमिका संयोजक के तौर पर थी। आज तक कभी भी इतिहास गवाह है कि संयोजक आज तक प्रधानमंत्री के पद तक नहीं पहुंचा है। इसलिए ही शायद nitish kumar जी की पार्टी ने स्पष्ट तौर पर कहा, अगर देना है तो सीधे प्रधानमंत्री की बात हो, नहीं तो बार्गेन हम किसी और गठबंधन से भी करेंगे। nitish kumar जी ने भी अपना दरवाजा खोल करके रखा और यही अविश्वास आज दही चूड़ा के कार्यक्रम में भी दिखा। आज भी वो दबाव में गए हैं, उनकी इच्छा नहीं है, क्योंकि वो जज नहीं कर पा रहे हैं, वो तय नहीं कर पा रहे हैं कि हमको जनता के मैंडेट के साथ जाना चाहिए या उनकी पार्टी के जो कुछ खास लोग जो उनको संचालित करके जो आरजेडी के साथ उनको जोड़ने का काम किया वहां जाना चाहिए। और यही भ्रम की जो स्थिति बनी हुई है नीतीश जी के दिमाग में, यही आज महागठबंधन आईएनडीआईए गठबंधन के समापन, ऑफिशियली समापन की तरफ आज का ये दही चूड़ा साबित होगा।
समापन तो आप कह रहे कि हो रहा है, तो फिर nitish kumar बार्गेन अगर भाजपा के साथ करते हैं तो फिर upendra kushwaha जो छोटे भाई है वो स्वागत करने के लिए तैयार हैं, इस बात को माना जाए?
हमारे नेता आदरणीय upendra kushwaha जी ने तो कहा था और कह भी रहे हैं कि हम पैरवी करने के लिए तैयार हैं बिल्कुल, अगर nitish kumar जी को अपनी गलती का एहसास होता है, जो काम हम लोगों ने सवा साल पहले कहा कि आप ये गलत कदम उठा रहे हैं, आप तेजस्वी को नेता बना करके या उसको नेतृत्व देने की बात कह करके आप एक बड़े वर्ग के संघर्ष का अपमान कर रहे हैं, यही बात तो upendra kushwaha जी कह रहे थे।
भाजपा से।
तो हमें तो खुशी होगी कि आदरणीय nitish kumar जी अपनी गलती का एहसास करेंगे। पहले वो एहसास तो करें, उसके बाद ना आने और नहीं आने की बात होगी। और हमारे नेता ने तो कहा है, लेकिन जो परिस्थिति बनी हुई है उसमें nitish kumar जी अब ना घर के रहेंगे ना घाट के रहेंगे।
nitish kumar गए थे, लेकिन उनके बॉडी लैंग्वेज upendra kushwaha की पार्टी और भारतीय जनता पार्टी को ऐसा लग रहा है कि वो काफ़ी असहज महसूस कर रहे थे, वो प्रेशर में गए थे वहाँ पे। nitish kumar का जो एक्टिविटी था, बॉडी लैंग्वेज था, वो इस ओर इशारा कर रहा है कि अब India गठबंधन का जो भविष्य है वो समापन की ओर है। ऐसे में upendra kushwaha जो छोटे भाई की भूमिका में अक्सर अपने आप को बताते हैं और दिखाते हैं, nitish kumar के लिए भाजपा से पैरवी करने को भी तैयार है।